प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि 21वीं सदी की चुनौतियों का मुकाबला 20वीं सदी की दृष्टि से नहीं, बल्कि नई सोच और सुधारों से ही संभव है। नई दिल्ली में राष्ट्रमंडल देशों के महान्यायवादियों और सॉलिसिटर जनरल के सम्मेलन को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि कई बार किसी एक देश में न्याय पाने के लिए दूसरे देश के साथ मिलकर काम करना जरूरी हो जाता है। उन्होंने कहा कि दूसरे देश के साथ मिलकर काम करने से एकरूपता कायम होती है और जल्द न्याय दिलाना संभव होता है।
That there are many friends from Africa here. India has a special relationship with the African Union. We are proud that the African Union became a part of the G20 during India's presidency. In the last few months, I have interacted with the legal fraternity on many occasions. A few days ago, I was at the celebration of 75 years of the Supreme Court of India. Last September, in this very location, I came to the International Lawyers Conference. Such interactions help us appreciate the work of our justice system. These are also opportunities to resolve for better and faster justice delivery.
इस अवसर पर विधि मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने कहा है कि तकनीक ने विश्व समुदाय को जोड़ दिया है और आज की वैश्विक चुनौतियों का समाधान भी वैश्विक स्तर का होना चाहिए। उल्लेखनीय है कि न्याय की उपलब्धता में सीमा पार की चुनौतियाँ विषय पर आयोजित इस सम्मेलन में न्यायपालिका में बदलाव, वकालत के नैतिक पहलुओं, कार्यपालिका की जवाबदेही और मौजूदा विधिक शिक्षा पर नए सिरे से चर्चा होगी। सम्मेलन में एशियाई प्रांत, अफ्रीका और कैरेबियाई देशों के और महाव्याय महान्यायवादी और सॉलिसिटर जनरल तथा अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधिमंडल भी भाग ले रहे हैं।